नमस्कार, हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? हम्म, बस ठीक, पर मुझे तो आप थोड़े से चुलबुले और थोड़े से शरारती भी लग रहे हैं। तो आज की बातचीत शुरू करने से पहले हम एक गीत गा लेते हैं। हम सीधे बैठते हैं, आप एक एक पंक्ति ध्यान से सुनना और ताल में दोहराना। चलिए शुरू करते हैं। सुंदर सी एक दुनिया में आओ हम सब साथ चलें। सुंदर सी एक दुनिया में आओ हम सब साथ चलें। जहाँ प्यार हो और खुशियाँ भी, जहाँ प्यार हो और खुशियाँ भी, मिलकर सपने सच करें। हम्म, मज़ा आया? दोस्तों, हम एक ऐसी जगह के बारे में बात कर रहे हैं जहाँ बस प्यार ही प्यार है, खुशियाँ ही खुशियाँ हैं। तो क्या आप सोच पा रहे हैं कि हम किस जगह के बारे में बात कर रहे हैं? जी, घर। हम घर के बारे में बात कर रहे हैं, पर घर में हम इतने खुश क्यों रहते हैं? क्या घर में कोई जादू होता है? नहीं? बिल्कुल, क्योंकि घर में हम अपने माता-पिता, dada dadi, चाचा चाची और भाई बहन के साथ मिलकर रहते हैं, या फिर यूँ कहें कि परिवार में रहते हैं। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे परिवार के बारे में। आपका परिवार, मेरा परिवार, हम सब का परिवार। तो चलिए शुरुआत करते हैं एक चित्र से। अरे वाह, कितना सुंदर चित्र है। यहाँ घर के सब लोग मिलकर कुछ काम कर रहे हैं, पर वे क्या कर रहे हैं, आइए देखते हैं। सबसे पहले मुझे यहाँ दिखाई दे रही है एक प्यारी सी बच्ची जो पीले फूलों की टोकरी लेकर घर से बाहर आँगन में आ रही है। पर वह पीले फूलों का क्या करेगी, सोचिए। हम्म, यह टोकरी लेकर वह जा रही है इन दो बच्चों के पास जो घर को सजा रहे हैं। आप देखिए, फूल और पत्तों की यह लड़ी खिड़की को कितना सुंदर बना रही है।
और यहाँ पिताजी कुछ बच्चों के साथ रंगोली बना रहे हैं। अरे देखिए कितने सुंदर रंग भर रहे हैं। दोस्तों, जरा सोचिए, यहाँ पर घर को सजाया जा रहा है, रंगोली बनाई जा रही है। क्या कोई त्योहार है? हम्म, लगता है किसी त्योहार को मनाने की तैयारियां चल रही हैं। क्या आप भी अपने घर को फूलों से या रंगोली बनाकर सजाते हैं? हम्म, दिवाली पर या पोंगल पर, या हो सकता है किसी और खास दिन या त्योहार पर। आइए आगे देखते हैं। हम यहाँ पर देख पा रहे हैं एक माँ अपने बच्चे को तेल लगाकर कंघी कर रही हैं। कितना मजा आ रहा है। और इधर देखिए, कुछ बच्चे खेल रहे हैं। कौन सा खेल? लट्टू का खेल। और लट्टू चला रहे हैं अपनी हथेली पर। लगता है उन्हें गुदगुदी हो रही है। आइए अब इस तरफ देखें। यहाँ पर दादी माँ एक नन्हे प्यारे बच्चे को पैरों पे लिटाकर नहला रही हैं। क्या आपने अपनी दादी या नानी को ऐसा करते देखा है? जरूर देखा होगा। ओह, इस तरफ कोने में देखिए क्या हो रहा है। एक और छोटी बच्ची स्कूटर को साफ करने और धोने में मदद कर रही है। हमें उम्मीद है आप भी अपने घर के छोटे-छोटे कामों में मदद करते होंगे। दोस्तों, क्या आपको इस चित्र में लोगों के अलावा कोई और भी नजर आ रहा है? हम्म, बिल्कुल सही। यहाँ पर एक गाय है जिसे चारा खिलाया जा रहा है। और देखिए, पक्षियों के लिए पानी का बर्तन रखा है जहाँ से चिड़ियां पानी पी रही हैं। और यहाँ है एक नन्हा प्यारा दोस्त जो यह सब मजे से होते हुए देख रहा है। तो हमने देखा कि चित्र में परिवार के सब लोग मिलजुल कर घर को सजा रहे हैं या और काम कर रहे हैं। बच्चों, और यहाँ पर देखिए, परिवार में दादाजी सब लोगों को काम करते हुए बड़े मजे से देख रहे हैं।
तो दोस्तों, जैसा हमने चित्र में देखा कि परिवार में सब लोग मिलजुल कर रहते हैं, काम करते हैं और त्योहार मनाते हैं। हमें उम्मीद है कि आप भी इसी तरह परिवार में हंसी खुशी रहते होंगे और साथ में काम भी करते होंगे। तो आइए एक बार फिर से वो प्यारा सा गीत गा लेते हैं। आप ताल में हमारे साथ बोलिए। सुंदर सी एक दुनिया में आओ हम सब साथ चले। सुंदर सी एक दुनिया में आओ हम सब साथ चले। जहाँ प्यार हो और खुशियाँ भी, जहाँ प्यार हो और खुशियाँ भी, मिलकर सपने सच करें। तो बच्चों, आप अपना और अपने परिवार का ध्यान रखें। हम फिर मिलेंगे और एक कहानी सुनेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।